आज मैं आपके साथ veg chop की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बंगाल में बहुत ही पॉपुलर स्ट्रीट फूड है और खाने में इतना ज़बरदस्त है कि अगर आपने इसे एक बार नहीं खाया तो घर में बनाकर देखिए, बहुत ही हेल्दी सा है, टेस्टी है और बन के जल्दी से तैयार हो जाता है। बहुत ही क्रिस्पी कटलेट है जो बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए देखते हैं कि इसे मैंने कैसे बनाया। veg chop का ड्राई मसाला बनाने के लिए वन टीस्पून सौंफ फेनल सीड्स का लिया, सिनेमन स्टिक, दालचीनी का एक पीस और वन बे लीफ तेजपत्ता। साथ ही में वन टीस्पून ब्लैक पेपर काले मिर्ची का, वन टीस्पून कोरिएंडर सीड्स धनिए के बीज और लिया हमने वन टीस्पून क्यूमिन सीड्स जीरे का, थ्री ग्रीन कार्डमम्स इलायची, थ्री क्लोव्स लौंग के लिए हैं और टू रेड चिलीज़। आपको करना ये है, हल्की आंच पे सुनहरा होने तक मसाले को भूनना है। जब मसाला हल्का सुनहरा हो जाएगा उसके बाद प्लेट में निकाल के मसाले को ठंडा करना है। साथ ही में जो लाल मिर्ची है उसकी डंठल को रिमूव कर देना है। आप चाहें तो मिर्ची के बीज रिमूव कर सकते हैं, तीखा कम प्रेफर करते हैं तो। मिक्सी में डाल के मसाले का पाउडर बना लिया। अब इस पाउडर को हम गरम मसाले की तरह यूज़ करेंगे। तीन आलू को मैंने फ्रेंच फ्राइज़ की शेप में काट दिया। आप चाहें तो उबले आलू ले सकते हैं या आलूओं को कद्दूकस कर सकते हैं, बट ऐसी सब्ज़ी काटने से ज़्यादा टेस्टी बनते हैं veg chop. ये मैंने लिया बीट रूट, इसको भी मैंने फ्रेंच फ्राइज़ की शेप में काट दिया। आप चाहें तो कद्दूकस कर सकते हैं मोटे वाले कद्दूकस से। दो गाजर लिया है, इसको भी इसी शेप में मैंने काट दिया है। जिस तरह से आप चाउमीन बनाने के लिए गाजर को काटते हैं उसे थोड़ा सा मोटा रखें। अब तीनों को, आलू को, गाजर को और बीट रूट को मिक्स कर लिया हमने एक बोल के अंदर। चलिए अब सब्ज़ी को तड़का मारते हैं। दो टेबलस्पून मैंने ऑयल का लिया, इसमें आधा चम्मच डाला मैंने राई का, मस्टर्ड सीड्स का, आधा चम्मच सौंफ का, फेनल सीड्स का और आधा चम्मच डाला कलौंजी अनियन सीड्स का, आधा चम्मच डाला जीरा क्यूमिन सीड्स का और कुछ दाने डाले दाना मेथी के फेनुग्रीक सीड्स और तीन ग्रीन चिलीज़ एकदम बारीक कटी हुई। पंच फोरन बंगाली कुजीन का मेन पार्ट होता है और इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच के आसपास कद्दूकस करी हुई अदरक या बारीक कटी हुई अदरक। मसाले को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और ये सारी की सारी सब्जियां इसमें डाल देंगे। बहुत ही अलग तरीका है कटलेट्स बनाने का और यकीन मानिए जो आप उबाल के बनाते हैं उससे अलग टेस्ट आता है, लेकिन इस तरीके से कुछ अलग ही टेस्ट आएगा। धनिया डालने के बाद इसमें डेढ़ चम्मच के आसपास नमक डाल दिया, बारीक कटा हुआ धनिया डाला था। अब सब्ज़ी को ना बिल्कुल जैसे सब्ज़ी पकाते हैं उस तरीके से हम पकाएंगे तो कटलेट्स जो हैं इस तरीके से बनाने से एक अलग ही लेवल पे टेस्टी लगते हैं। ये तरीका आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। ढक के आपको सब्जियों को एकदम नरम करना है, सौगी करना है। देखिए सब्जियाँ जो हैं एकदम पक चुकी हैं, जो खाने लायक बिल्कुल तैयार हो गई हैं। जैसे आप सब्ज़ी पकाते हैं उस तरीके से सब्जियों को पका लेंगे। इतनी टेंडर हो चुकी हैं कि आसानी से मैश हो जाए। अब जो मसाला बनाया था वो सारा इस पर डाल दिया, साथ में एक चम्मच चीनी का भी डाल दिया और बारीक कटा हुआ थोड़ा सा धनिया और डाल दिया और रोस्टेड पीनट्स, मूंगफली, भुनी हुई मूंगफली दो बड़े चम्मच इसमें डाल दिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए सारे मसालों को, बहुत ही गजब टेस्ट आने वाला है। अगर आपने veg chop आज से पहले कभी नहीं खाए हैं तो इस रेसिपी को एक बार घर में ट्राई करिए, आपके फेवरेट कटलेट्स ये होने वाले हैं। ये सारा जो veg chop का मसाला एक परात में निकाल के ना मैंने बिल्कुल ठंडा कर लिया, क्योंकि तभी आप इसके कटलेट्स बना पाएंगे। एकदम ठंडा कर लीजिए। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए, इसमें से धुआं आना बंद हो जाए, ये जो मसाला है बहुत ही यूज़फुल मसाला है, बहुत ही टेस्टी, इसे आप सब्जियों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सब्जियां बहुत टेस्टी बनने वाली हैं। चलिए मसाला बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब कोई भी आलू मैशर से या पराठे बनाने वाले से आप इसको अच्छे से या कोई कटोरी लेके उससे मैश कर दीजिए इस तरीके से। देखिए अच्छे से मैश कर दिया इस तरीके से भी। अब हम क्या करेंगे कि मैंने लिया वन फोर्थ कप वाला एक मेजरिंग कप, उसके अंदर ये मसाला डाल के इस तरीके के सिलेंड्रिकल शेप के कटलेट्स बना लिए। अब मेजरिंग कप इसलिए लिया जिससे कि सारे कटलेट्स एक जैसी शेप के बने, जिससे कि जब कुकिंग करते हैं तो इवनली कुकिंग होती है, शेप भी बराबर रहता है, क्वांटिटी भी सिमिलर रहती है। अब ब्रेड क्रम्स लिए मैंने, ब्रेड ले ली, कोई भी आप होल व्हीट या, या वाइट ब्रेड ले लीजिए, मिक्सी में डाल के उसका पाउडर बना दीजिए इस तरीके से। इसमें मिलाया मैंने one fourth cup rice flour, ये है चावल का आटा। अगर ये ना हो तो पोहा को मिक्सी में चला के उसका पाउडर बना लीजिए या फिर इसमें सूजी ऐड कर लीजिए। अगर आपके पास पोहा, सूजी या राइस फ्लावर नहीं है तो कॉर्नफ्लावर ले लीजिए। अब एक कॉर्नफ्लावर लिया वन फोर्थ कप और वन फोर्थ कप मैदा लेके उसमें आधा चम्मच नमक मिला के और एक कप पानी मिला के एक स्लरी बनाई है। ये जो स्लरी होती है ना, ये ब्रेड क्रम्स को कोट करने के काम आती है। देखिए इतनी पतली आपकी ये स्लरी होनी चाहिए। ये स्लरी बना दी। अब क्या करना है कि ये जो veg chop के कटलेट्स बनाए हैं इसको डिप करना है एक बार स्लरी में। उसके बाद आपको इन्हें रोल करना है ब्रेड क्रम्स में। ब्रेड क्रम्स में सूखा आटा जो हमने चावल का मिलाया है उससे कोटिंग बहुत अच्छी होगी और जो क्रिस्पी ये बनने वाले हैं ना, अमेजिंग, आप खुद हैरान रह जाएंगे, इतनी क्रिस्पी लेयर आती है चावल के आटे से। तो चलिए ये सारे के सारे मैंने रोल करके सेट कर दिए हैं। इनको थोड़ी सी देर हम फ्रिज में रख देंगे केवल पाँच से दस मिनट के लिए, जिससे कि अच्छे से कोटिंग स्टिक हो जाए। उसके बाद एकदम तेज़ गरम तेल में आपको इन्हें डालना है। ध्यान रखिए तेल का टेम्परेचर तेज़ गर्म होना चाहिए, वरना अगर आप इन्हें ठंडे तेल में डाल देंगे या मीडियम गर्म तेल में डालेंगे तो कोटिंग जो है वो हट सकती है और ये अंदर से फट सकते हैं। अब आपको इनको बिल्कुल भी हिलाना नहीं है, ऑयल में डालने के बाद बिल्कुल टच नहीं करना है, वरना फिर ये फट जाएंगे।
अच्छे से जब ये हल्के से सुनहरे भुन जाएंगे ना, ऊपर की कोटिंग अच्छे से सिक जाएगी, उसके बाद आपको हल्के हाथ से किसी छोटी स्पैचुला से आपको इन्हें चला के अच्छे से चारों तरफ से सेकना है। मेरी जो ये टिप है ये आप ध्यान रखिएगा, जब भी कभी आप कोई कटलेट, टिकिया या कुछ भी चीज़ इस तरीके की फ्राई करते हैं तो उसे पहले ऊपर की लेयर को सिकने दीजिए और उसी के बाद कोई चम्मच, स्पैचुला आप उसमें डालिए, अदरवाइज़ आपकी अंदर की फिलिंग चम्मच से टच होके बाहर आ सकती है। देखिए अच्छे से ये सिक चुके हैं। अब इनको बिल्कुल गोल्डन होने तक मैंने सेक लिया, गोल्डन ब्राउन होने तक बहुत ही अच्छे सिके हैं। आप चाहें तो थोड़ा कम सेक के बाहर निकाल के किसी जिप लॉक में डाल के इन्हें फ्रीज़र में रख सकते हैं, फ्रीज़ कर सकते हैं, किसी राइट टाइम पे आप इन्हें इंजॉय कर सकते हैं। तो ये फ्रोज़न कटलेट्स आप इन्हें बना के रख सकते हैं, जब मर्ज़ी बाहर निकालिए फ्रिज से, पाँच मिनट रखिए रूम टेम्परेचर पे और ऑयल में फ्राई करके आप इन्हें इंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए वेज चॉप्स जो हैं वो बिल्कुल खाने के लिए रेडी हैं, गर्मा गर्म तुरंत इंजॉय करिए इस चटनी के साथ। ये जो चटनी है इसके लिए मैंने काले वाले राई और येलो वाली राई ली है, मस्टर्ड सीड्स काले वाले और येलो वाले, जिसे मैंने रात भर एक कप विनेगर में भिगो दिया। साथ ही में मैंने एक जो मैंगो होता है कच्चा आम वो लिया है, उसको भी बारीक काट लिया। इसमें मैंने वन टेबलस्पून विनेगर डाला। पानी का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे इस मस्टर्ड सॉस को बनाने के लिए, जिससे कि ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा विनेगर। अब तीन आपको इसमें हरी मिर्ची लेनी है, अदरक लेनी है वन टीस्पून, जो कि बहुत ही ऑप्शनल है। टू टेबलस्पून शुगर, खट्टी मीठी चटनी बनती है ये मस्टर्ड की, और डेढ़ चम्मच के आसपास नमक और एक चम्मच हल्दी जिसका रंग आने वाला है। अब ये जो भीगी हुई, रात भर भीगी हुई भीगी हुई पीली और काली सरसों जिसे हमने विनेगर में ही भिगाया था, विनेगर समेत इसमें मैंने डाल दिया है, जिससे कि विनेगर का अच्छा सा खट्टा टेस्ट आ जाए। पानी का मैंने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है चटनी बनाते वक्त, और इसमें लेमन जूस डाल देंगे एक। ये जो चटनी है ये आपका mustard sauce, Indian mustard sauce बनके तैयार हो गया है, जिसे आप सैंडविचेस में, पकौड़े के साथ, समोसे के साथ कैसे भी इंजॉय कर सकते हैं ब्रेकफास्ट में या फिर अपने किसी भी स्नैक के साथ। तो ये जो veg chop है घर में ज़रूर ट्राई करिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करके बता, बता सकते हैं। आपके कमेंट से बहुत मोटिवेशन मिलता है। अगर चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं और इस रेसिपी को ज़रूर घर में ट्राई करिए, बहुत ही अच्छी है।